इस स्रीज के हमें convergence चेक करने हैं कि यह स्रीज कनवर्जेंट होगी या नहीं होगी यहाँ पर दिया गया है यह स्रीज कनवर्जेंट है अगर यह कनवर्जेंट है तो इस statement true होगी otherwise यह false होगी तो कभी-कभी स्रीज की convergence करने के लिए हमारे लिए comparison टेस्ट कमफर्टेबल हो जाता है तो यहां पर हम देखते हैं कि इस स्रीज का जो यू एन अनथ टॉम है वो क्या है एन रिज टू पावर एन स्केर अपॉन एन प्लस वन एन स्केर और यह जो है यह एप्रॉक्सिमेट है एन एन स्केर अपॉन बिक इक्वल हुआ एन एन स्केर अपॉन एन क्यू इसका मतलब हुआ एन एन स्केर अपॉन एन प्लस वन एन स्केर इस एप्रॉक्सिमेट एन एन स्केर अपॉन एन क्यू अगर हम इन दो को कंपैर कर लें या इसकी लिमिट पता कर लें कि आखिर इसकी लिमिट निकालना और इस तो इसकी limit कैसे निकालें तो हम यहाँ पर देख सकते हैं जो numerator part है वह rapid increasing हो रहा है than denominator part से तो इसकी limit है वो कभी भी 0 नहीं हो सकती है greater than 1 रहेगी तो इसकी limit of un cannot be 0 so this series is not convergent अगर आप इसको ऐसा देखना चाहें तो कैसे कर सकते हैं n square जो है वो greater than होगा 3 से for sufficient large value of n particularly आप कह सकते हैं n अगर 10 से बड़ा ले ले तो यहां पर यह inequality hold कर जाएगे और अगर हम base अब इसको n base पर cover up करें तो inequality अभी same रहेगी तो इसका मतलब हुआ n n square is greater than n cube इसका मतलब यह imply करेगी n n square upon n cube because of n cube क्या है positive real number है वो सारे के सारे one से बड़ी होंगी तो इसका जो limit है कभी भी zero नहीं हो सकता है अगर इसका limit zero नहीं हो सकता है तो यह जो series है कभी भी convergent नहीं होगी और यह series positive term series है तो क्या तो यह converge करेंगी या diverge होगी इसका अधर वहिवियर नहीं हो सकते है तो not convergent means कि अधर्जेंट